अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर से देख लें, क्योंकि यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी और इंपॉर्टेंट होने वाली है। और दोस्तों, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। जो दोस्त वीडियो को लाइक कर देते हैं उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जो नहीं करते हैं उनसे गुजारिश रहेगी प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता है। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी क्या है अपडेट आपको बताते हैं। दोस्तों, पहली अपडेट ये है, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर एक वीडियो क्लिप देख सकते हैं, जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि एक नकाब पहने हुए लड़की एक नौजवान लड़के को किस तरीके से मारती पीटती है और उसको ज़मीन पर गिरा देती है। लड़का ज़मीन पर गिरने के बाद किसी तरीके की कोई भी हरकत नहीं कर रहा है। जब एक और शख्स उसको बचाने के लिए सामने आता है तो लड़की उसके साथ भी हाथापाई करने लगती है, जैसे कि आप सामने स्क्रीन पर वीडियो क्लिप या फिर इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। हालांकि यहाँ पर इस बारे में कोई भी जानकारी अपडेट में नहीं दी गई है कि आखिर क्या रीज़न रहा, क्या वजह रहा है जिसकी वजह से लड़की ने इस लड़के को इस तरीके से मारा पीटा है। लड़ाई की क्या वजह रही, यहाँ पर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है।
इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सोशल मीडिया पर एक खबर चल रही है, इसमें बताया यह गया कि रियाद के पुराने इलाकों में जो मौजूद बिल्डिंगें हैं उसको गिराया जाएगा। जिस तरीके से जद्दा और मक्का के अंदर पुरानी बिल्डिंगों को, पुरानी पुरानी इमारतों को गिराया गया है, उसी तरीके से रियाद में भी जो पुराने इलाकों में बिल्डिंगें मौजूद हैं उसको गिराया जाएगा। तो इस हवाले से सऊदी अधिकारियों ने कहा है कि सोशल मीडिया पर जो ये खबर चल रही है ये बेबुनियाद है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है कि रियाद के अंदर पुरानी इमारतें या फिर पुराने इलाकों में जो मौजूद बिल्डिंगें हैं उसको उसको गिराया जाएगा। ये जो खबर सोशल मीडिया पर चल रही है ये बेबुनियाद, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि जजान पुलिस ने दो इंडियन नागरिकों को गिरफ्तार किया है जिनके कब्जे से 45 किलो नशीले पदार्थ जब्त किए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, दो इंडियन नागरिकों को भी इस केस में जाजान पुलिस ने गिरफ्तार किया है। जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरब के अंदर बहुत सारे लोग नशीले पदार्थ की स्मगलिंग करते हैं, ड्रग्स वगैरह की स्मगलिंग करते हैं। इसमें सऊदी शहरी और गैर मुल्की दोनों ही शामिल रहते हैं। तो अगर आप गैर मुल्की हैं तो इन तमाम कामों से आप बच के रहें, क्योंकि इन तमाम कामों को अगर आप करते हुए पकड़े जाते हैं तो इसमें आपको मौत तक की सज़ा मिल सकती है।
इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में रहने वाले सऊदी नागरिक और गैर मुल्की अब अबशर पोर्टल के ज़रिए से ऑनलाइन जन्म सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट हासिल कर सकेंगे। जी दोस्तों, सऊदी अरब के अंदर जो लोग रहते हैं, किसी बच्चे की पैदाइश होती है या किसी की मौत हो जाती है और उसका सर्टिफिकेट चाहिए तो अब अबशर पोर्टल के ज़रिए से ऑनलाइन हासिल किया जा सकता है। पहले क्या होता था कि इसके लिए इदारों का चक्कर लगाना पड़ता था, यानी कि अहवाल मदनिया एक इदारा था जहां लोगों को जाना पड़ता था और वहां से सर्टिफिकेट जारी किया जाता था। लेकिन अब अबशर पोर्टल में ये सर्विस ऐड कर दी गई है, तो कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अफसर पोर्टल पर ऑनलाइन अप्लाई करके सर्टिफिकेट जारी किया जा सकता है। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के अंदर, जैसा कि आपको लोगों को पता ही है कि लगातार सऊदी जैसन का सिलसिला चल रहा है, फार्मेसियों में भी सऊदी जैसन किया जा रहा है। तो सऊदी यूनिवर्सिटी की तरफ से अपडेट जारी करके बताया यह गया है कि फार्मेसियों में जितना सऊदी जैसन का टारगेट फिक्स किया गया था उससे 700 परसेंट ज़्यादा सऊदी जैसन हुआ है। बताया गया है कि सऊदी नागरिक फार्मेसियों में ज़्यादा काम करना पसंद कर रहे हैं। 2023 की शुरुआत से सितंबर के महीने तक तेरह हज़ार से ज़्यादा सऊदी नागरिकों को फार्मेसियों में जॉब पर लगाया गया है, यानी काम पर रखा गया है, जिसमें कुछ डॉक्टर के पोस्ट पर होंगे, कोई और किसी पोस्ट पर काम पर रखे गए हैं। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि इराक से एक अपडेट आ रही है, जिसमें बताया गया है कि इराक के एक शादी हॉल में आग लगने से 120 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है और 330 लोग जख्मी हो गए हैं। जो लोग जख्मी हैं उनको इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया गया है, उनका इलाज चल रहा है। जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर इमेज या फिर वीडियो क्लिप के माध्यम से देख सकते हैं कितनी भयंकर आग लगी थी। आग किस वजह से लगी थी इस बारे में अभी तक जानकारी सामने नहीं आई है। जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उस वक्त तक कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है। दोस्तों ये थी आज की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आप तक पहुंचा दी गई। उम्मीद करता हूं ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको जो भी जानकारी, जो भी अपडेट सऊदी अरब की इम्पोर्टेंट होगी वो देखने को मिलती रहेगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं दोस्तों, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल। ओके, खुदा।